अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ghee बनाने की बहुत ही आसान आसान तरीके से देखेंगे कि किस तरह से हम आसान तरीके से ghee बना सकते हैं। और ghee से जो वेस्ट निकलता है उससे एक आज हम एक recipe बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे शुरुआत करते हैं। ghee से जो लेफ़्ट ओवर निकला था उससे हमने देखिए किस तरह से ये पनीर की भुजिया बनाई है। अब हम देखते हैं किस तरह से निकालेंगे। ये हमने डेढ़ किलो मलाई थी हमारी, डेढ़ किलो मलाई मैंने एक बर्तन में कर ली है और गैस चलाकर उस पर ऐसे ही रख दिया है। ना इसको बिलोना है और ना इसको मिक्सी में करना है, ना कुछ भी नहीं करना है, बस गैस पर डायरेक्ट ऐसे ही पकने के लिए रख देंगे। ये देखिए थोड़ी देर में ये मेल्ट हो जाएगा। उसके बाद में इससे जो अंदर जो पनीर है, इसके अंदर जो छेना बनता है उसको हम जो फ्राई करने वाला वो होता है ना जाली, उससे निकाल लेंगे छान के। इसका पानी छलने के अंदर निकालना है ताकि इसका जो पानी है उसके अंदर भी ghee होता है, वो छलने में छन के नीचे निकल जाए और उसको हम वापस इसी में डाल देंगे। वो जो हमारा ghee मेल्ट हो गया था इसको हमें ओवरनाइट के लिए फ्रिज में रख देंगे और ये जम जाएगा। और इसको एक साइड से हम कट लगा लेंगे ताकि इसके नीचे जो पानी हमारा एक्स्ट्रा रह गया है ना वो हम बाहर निकाल सकें। इस तरह हमारे गैस की भी बचत होगी, हमें ज़्यादा गैस चला के ज़्यादा देर तक चलाना नहीं पड़ेगा और हमारा ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। कम टाइम में और कम गैस में कम गैस में हमारा ये ghee आराम से बन जाएगा। ना हमको इसको फेंटना है, ना बिलोना है, ना कुछ भी नहीं, बस आसान तरीका है। इससे आसान तरीका शायद आपने नहीं देखा होगा। ये देखिए कट लगाने के बाद जो पानी निकला है इसके अंदर वो हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हमारा बस ghee बच गया है इसके अंदर, बाकी का जितना पानी होता है जो हमें एक घंटे तक गैस पे जो सुखाना पड़ता है, गैस भी वेस्ट होता है और टाइम भी लगता है, तो इसको हम पकाने के लिए रख देंगे। बस ये थोड़ी देर में पंद्रह मिनट में, पंद्रह बीस मिनट में आराम से ये बन के तैयार हो जाएगा, बल्कि इससे भी कम टाइम में। ये देखिए बस ये ghee रह गया, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। जितना भी वेस्ट मटेरियल होता है वो सब हमने पहले ही निकाल दिया है और जो वो हमने वेस्ट निकाला है उसकी अब हम एक recipe बनाएंगे। ये देखिए ghee हमारा कितना अच्छा हो गया है। थोड़ी देर अभी जो ये ऊपर मलाई सी तैर रही है ना, अब इसी स्टेज पे अभी हमें छानना नहीं है, वरना ghee ना ख़राब हो जाता है।
अभी जब ये ब्राउन कलर का हो जाएगा, बिल्कुल डार्क ब्राउन, ये जो मलाई है इसकी डार्क ब्राउन होके सूख जानी चाहिए, तब हमें इसको छानना है, वरना ghee ख़राब हो जाता है। और जब ghee बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाता है, ये इसकी पहचान है। अभी ये पूरा ट्रांसपेरेंट नहीं हुआ है, जब ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तब हम इसको छानेंगे। ये देखिए ऊपर की जो मलाई थी हमारी, ये ब्राउन कलर की हो गई है। ये देखिए बिल्कुल ghee भी एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया है। कितना अच्छा ghee बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल कम मेहनत में और ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं लगा है। बहुत ही आसान तरीके से और कम टाइम में हमारा ghee बन के तैयार हो गया है। अब हम इसको जिस चीज़ में भी आप छानना चाहें, कंटेनर में, किसी कैन में, जिसमें भी आप निकालना चाहें निकाल लें। देखिए कितना अच्छा मेरा ghee बन के तैयार हुआ है। डेढ़ किलो malai se मेरा दो किलो से भी और ज़्यादा निकला है। ये दो किलो तो मेरे डिब्बे में है और ये ढाई सौ ग्राम के लगभग ये छोटे बर्तन में मैंने निकाल लिया है। सवा दो किलो मेरा ghee निकला है डेढ़ किलो malai se. और अब जो वो हमने वेस्ट निकाला था ghee के अंदर से, उसकी अब हम एक recipe बना लेते हैं। ये हमने प्याज काट लिए हैं, टमाटर, हरी मिर्च काट लिए हैं और एक कढ़ाई में हम तेल डालेंगे और उसके बाद में ये जो प्याज हैं इसको डाल के बस ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई करेंगे, ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है। जीरा डाल देंगे और प्याज डाल देंगे और ट्रांसपेरेंट होने तक इसको भून लेंगे। और ये प्याज और सॉरी टमाटर और हरी मिर्च भी इसी के अंदर डाल देंगे जब ये ट्रांसपेरेंट हो जाए। कुछ देर तक हमें इसको फ्राई करना है, बस ज़्यादा देर नहीं, बस जितना ये मुलायम हो जाए। इसमें हम बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे, छोटी सी चम्मच से या हाफ चम्मच से भी कम कह लीजिए। और नमक डाल देंगे। ज़्यादा सामान हमें इसमें कुछ नहीं डालना है, बिल्कुल सिंपल तरीके से ये पनीर की भुजिया हमारी बन के रेडी हो जाएगी। और अब हम इसमें पनीर डाल देंगे, जो हमारा उसमें से निकला था ghee में से, ये हमने इसमें डाल दिया है। कुछ देर तक हम इसको चला के मिलाएंगे, ये हमारा मिलके अच्छी तरह से तैयार, सॉरी मिक्स हो गया है। बस हम थो-, इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। नमक अगर आपको कम लगे आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल दीजिएगा। मैंने एक चम्मच चाट मसाला डाला है। और बस ये हमारा रेडी हो चुका है। और खाने में इतनी टेस्टी और इतनी बढ़िया लगती है, आप इसको बनाकर ज़रूर देखिएगा। अगर आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार इसको बनाएंगे।
ये मेरी भुजिया बनके तैयार हो गई है। आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी और मेरी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।